Smoothie बहुत ही हेल्दी होती है और जब हम आम की smoothi की बात करें तो बात ही क्या है, आम तो फलों का राजा है, तो इसकी smoothi बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। चलो तो बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें पके हुए आम चाहिए। आप कोई भी पका हुआ आम ले सकते हैं, जैसे कि सफ़ेदा आम, तोता आम, दशहरी आम या लंगड़ा आम। कोई भी पका हुआ आम आप ले लें। उसे छीलकर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से आम काटा है। आप पहले आम को ऊपर से छील लें और फिर उसके बाद भी छोटे-छोटे पीसेस में काट सकते हैं। अब इन पीसेस को हमने ब्लेंडर जार में डालना है। सारे पीसेस ब्लेंडर जार में डाल लें। अब इसमें एक या दो चम्मच चीनी डाल दीजिए, जो कि ऑप्शनल है। अगर आपको हल्का मीठा पसंद है तो आप चीनी छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि आम में भी अपनी मिठास होती है। मैंने थोड़े से बादाम और काजू भिगाए हुए थे, जो मैं इसमें मिक्स करूँगी। आप चाहें तो अपनी मनपसंद के कोई भी dry fruits इसमें डाल सकते हैं। अब दो चम्मच मलाई या cream डाल दीजिए, जो कि ऑप्शनल है। हमने एक गिलास दूध लेना है और सबसे पहले हम आधा गिलास दूध ही इसमें मिक्स करेंगे और फिर इसको ब्लेंड करेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। दो से तीन मिनट तक ब्लेंड करने के बाद इसमें बाकी बचा हुआ दूध भी डाल दें और फिर से ब्लेंड करें। दो से तीन मिनट के लिए फिर से ब्लेंड करें। देखिए हमारी smoothi बिल्कुल तैयार है। अगर आप बिल्कुल चिल्ड smoothi पीना चाहते हैं तो इसमें आप तीन चार आइस के पीसेस डाल दीजिए या फिर आप चिल्ड milk भी ले सकते हैं। ऊपर कटे हुए आम के पीसेस डाल दीजिए और आम के पीसेस के ऊपर थोड़े से कटे हुए dry fruits डाल दीजिए। अगर रैसिपी पसंद आए हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.